हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है write each of the following as whole number और मिक्स फ्रैक्शन। भाई या तो हमें इनको होल नंबर्स में लिखना या किसमें लिखना, मिक्स फ्रैक्शन है। होल नंबर क्या होता है? होल नंबर सिंपली जो हमारे जीरो से स्टार्ट होते हैं, zero one two three four five six seven eight nine और इन्फिनिटी। और या तो मिक्स फ्रैक्शन, मिक्स हमारा क्या होता है, जब हम इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को कन्वर्ट करते हैं किसमें, मिक्स फ्रैक्शन में। ओके, जिसको हम क्या लिखते हैं, जैसे फाइव वन अपॉन फोर, ये हमारा मिक्स फ्रैक्शन हो गया। तो देखो one hundred thirty six percent है भाई, हम इस परसेंटेज के साइन को हटाएंगे तो कितना आ जाएगा, one upon oh one hundred thirty six upon hundred आ जाएगा भाई। परसेंटेज का साइन जो हटता है कितना आता है, हंड्रेड आता है। अब मुझे इसको मिक्स में करना है भाई, तो मिक्स में करने के लिए क्या करते हैं, हंड्रेड से डिवाइड करेंगे वन थर्टी सिक्स को। हंड्रेड वन जा कितना होता है भाई, हंड्रेड, हमारा रिमाइंडर आ रहा थर्टी सिक्स। अब आपको मिक्स में करने के लिए क्या करते हैं, जो हमारा रिमाइंडर है इसको न्यूमरेटर बनाते हैं। जो हमारा क्वांटिटी कितने टाइम का, वन टाइम का ये होल नंबर बनता है और ये हंड्रेड हमारा नीचे आता है, तो ये हमारा हो गया मिक्स फ्रैक्शन हो गया। इसको हम कहते हैं मिक्स्ड फ्रैक्शन। ओके, ऐसे टू हंड्रेड फिफ्टी है भाई, कितना है, टू हंड्रेड फिफ्टी परसेंट। भाई परसेंटेज जैसे आप हटाओगे अपॉन में कितना आ जाएगा, हंड्रेड आ जाएगा। ओके, अब हंड्रेड जीरो जीरो से जीरो कट जाएगा तो आपका क्या बच रहा, ट्वेंटी फाइव अपॉन टेन बच रहा। तो भाई टेन से डिवाइड कर दो ट्वेंटी फाइव को, टेन टू जा कितना होता है ट्वेंटी, रिमाइंडर कितना आ रहा फाइव, तो भाई फाइव आपका न्यूमरेटर बन जाएगा, ये टू हमारे यहाँ आ जाएगा और टेन यहाँ, ये हमारा मिक्स फ्रैक्शन हो गया। ओके, थ्री हंड्रेड है भाई, थ्री हंड्रेड परसेंटेज आता है अपॉन हंड्रेड, भाई ये तो पूरा पूरा थ्री से कट रहा, तो ये तो होल नंबर आ रहा हमारा, कितना आ रहा, थ्री आ रहा। ओके, ऐसे हमारा देखो वन ट्वेंटी फाइव परसेंट है तो अपॉन में हंड्रेड आ जाएगा। भाई हंड्रेड से डिवाइड कर दो वन ट्वेंटी फाइव को, हंड्रेड वन जा कितना हो जाएगा हंड्रेड, रिमाइंडर कितना बच रहा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव जो रिमाइंडर है हमारा न्यूमरेटर बनता है, वन टाइम जा रहा है ये आगे आ जाएगा, वो हंड्रेड हमारा नीचे आ जाएगा, ये हमारा क्या हो गया मिक्स फ्रैक्शन हो गया। ऐसे हमारा सेवेंटी फाइव, भाई सेवेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड, भाई ये तो हमारा प्रॉपर फ्रैक्शन है। प्रॉपर फ्रैक्शन हमारा क्या होता है, प्रॉपर फ्रैक्शन का मतलब होता है जब हमारा डिनोमिनेटर ग्रेटर होता है न्यूमरेटर से, तो इसको तो हम मिक्स में कर नहीं सकते। मिक्स में कब होता है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन होता है, जब हमारा ऊपर वाला ग्रेटर होता है नीचे वाले से, तो हमारा ये ऐसे रहेगा। ऐसे हमारा कितना है फाइव हंड्रेड अपॉन कितना हो जाएगा हंड्रेड हो जाएगा, ये तो पूरा पूरा कट जाएगा भाई फाइव टाइम, तो ये तो हमारा होल नंबर आ गया। ओके।